जय श्री कृष्णा। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लगाने वाले हैं जो मैरीगोल्ड है उसकी कटिंग, और उसकी कटिंग किस तरीके से लगानी है, किस तरीके की कटिंग लेनी है, किस तरीके का सॉइल मिक्स होना चाहिए कटिंग को ग्रो करने के लिए, और कितने दिन में कटिंग की ग्रोथ अच्छे से हो जाएगी। तो पूरा वीडियो देखेगा बिना स्किप किए। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑल पर प्रेस करना मत भूलिएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, फ्लावर्स एंड किचन गार्डन। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले ली जा रही है कटिंग, यानी कि जो स्टेम है वो एक ही पौधे की स्टेम ले लीजिए, उसमें ही आप ढेरों कटिंग लगा सकते हैं। तो एक ही पौधे की स्टेम हमने ले ली है। देखिए कितनी मोटी स्टेम है, इस मोटी कलम को ही आपको ग्रो करना है, पतली कलम ग्रो नहीं होगी। तो देखिए ये इस तरीके की कटिंग हमने ले ली है। इसमें नोड एरिया कोई इम्पॉर्टेंट चीज़ नहीं है, आप चाहें तो ऐसे ही मिट्टी में टच करके लगा देंगे तो भी ये कटिंग आसानी से ग्रो हो जाएगी। लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पर एक तरीका बता रही हूँ। तो यहाँ पर हम ट्रे में सॉइल मिक्स बता देती हूँ। आधा आधा आपको लेना है कंपोस्ट और आधा कोकोपीट, दोनों का मिक्सचर होना चाहिए। और इस तरीके से आप जिसमें भी लगाने वाले हैं उस पॉट में, कंटेनर में या किसी भी तरीके की कोई ट्रे है आपके पास तो उसमें लगा दीजिए। और आपको लगा देना है डंडियाँ सारी उसमें दबा के। आप चाहें तो एलोवेरा जेल का भी यूज़ कर सकते हैं, एलोवेरा जेल में डिप करके भी आप इसे लगा सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर जो ये आ, कटिंग लग रही है, उस समय आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि उल्टी पुल्टी कटिंग ना लग जाए। उल्टी पुल्टी का मतलब है जिस तरफ पत्तियाँ ऊपर की तरफ ग्रो होती है ना, तो थोड़ा सा वो देख करके और फिर ही वो कटिंग लगाएं कि जब इसमें पत्तियाँ आएगी तो वो नीचे की तरफ, उल्टी तरफ नहीं जानी चाहिए, ऊपर की तरफ आनी चाहिए। तो इस तरीके से आपको कटिंग लगाना है और पानी दे देना है और इसे सेमी शेड एरिया में रखना है। फ्रेंड्स पाँच से छः दिन के अंदर ही, यानी कि चार से छः दिन के अंदर ही इसमें बहुत अच्छे से ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। बहुत सी ग्रोथ तो इतनी फास्ट होती है कि उनमें न्यू पत्तियां आने लग जाती, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अच्छी ढेरों पत्तियां अगर आपको आने लगे, यानी कि 10 से 15 दिन बाद ही आप उसे ट्रांसप्लांट करें, पहले ट्रांसप्लांट ना करें। 10 से 15 दिन में जब आपको पत्तियों की ग्रोथ थोड़ी ज़्यादा दिखे तो आप इस तरीके से उसको बाहर निकाल के चेक कीजिए कि इसकी रूट्स अच्छे से बनी है या नहीं, फिर उसके बाद आप उसे ट्रांसप्लांट कर दीजिए। का एक ही बार में काफ़ी कटिंग्स ग्रो हो जाती हैं तो आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और इस मौसम में आपको कम से कम चार से छः दिन लगेंगे इस प्लांट को ग्रो करने में, इस प्लांट की कटिंग को ग्रो करने में। मैरीगोल्ड बहुत ही खूबसूरत पौधा है, पूजा में ही उपयोग होता है और बहुत सारी चीज़ों में भी पूजा पाठ में उपयोग होता है। आई होप आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। छोटा सा वीडियो है, पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।